हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आज हम इस वीडियो में CDS 1 2021 के बारे में जानेंगे कि इसकी रिजल्ट्स कब तक आ सकती हैं, इसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या-क्या होगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो भी आपका छोटा से छोटा डाउट है उसे आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें, will definitely reply to that. तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, जो लोग नए हैं उनको मैं बता दूँ कि CDS that is combined defence services, और ये हर साल दो बार होता है एक साल में, इसकी फ्रीक्वेंसी दो है। और आज हम बात करने जा रहे हैं CDS 1 2021 के बारे में, जिसकी एप्लीकेशन फॉर्म अवेलेबल हो गई थी अट्ठाईस अक्टूबर को और ये ख़त्म हुआ था हमारे सत्रह नवंबर को, और सत्रह नवंबर शाम को छः बजे ये ख़त्म हो गया था। इसके बाद आपका जो एडमिट कार्ड था ये सात जनवरी को अवेलेबल हो गया था और इसके बाद आपकी जो एग्ज़ाम थी ये आपने सात फरवरी को दी थी। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ वैकेंसी कितनी थी। आईएमए की 100 vacancies are there, INA 96, AFA, AFA की थी हमारे पास 32 और हमारे पास ओटीए, ओटीए की थी 170 और जिसमें से वुमेन की थी 17 वैकेंसीज ओनली। अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैं ये सारी चीज़ें आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं vacancies and Covid, these two are the deciding factors जो आपका डिसाइड करेंगे कि आपकी कट ऑफ कहाँ तक जाएगी। आप जानते होंगे कि एफ कैट ने अपना रिजल्ट निकाल दिया है और इस बार काफ़ी उनकी कट ऑफ हाई रही है then the expected. I net की भी कट ऑफ काफ़ी हाई रही थी इस बार। तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, सबसे पहले मैं आपको ट्रेंड बताऊँगा कि किस तरह से ट्रेंड में चल रहा है और इसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि इस बार की एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेंगी। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि रिजल्ट्स कब तक रिलीज़ हो सकते हैं। रिलीज़ आपके तीन चार दिन में, रिजल्ट्स आपके तीन चार दिन में रिलीज़ हो जाएंगे। तीन से चार दिन लग सकते हैं रिजल्ट्स को रिलीज़ होने में। इसके बाद मैं आपको बता दूं एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या क्या। एक्सपेक्टेड से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ट्रेंड्स कैसे रहते थे। ट्रेंड्स जो हैं आपके, अगर आईएमए में देखें तो इसके नंबर जाते थे आपके 120 से लेकर 130 के आसपास। आपका जो आईएनए है, आईएनए में आपका जो ट्रेंड है ये 120 से लेकर 125 की तरफ जाता था। इसके बाद आपका जो एएफए है, एयरफोर्स एकेडमी, इसका जाता था 140 से लेकर 150। ये हमेशा हाई जाता है, तो ये हमेशा, अ, मतलब, अ, इन कंपैरिजन हमेशा हाई रहता है। और ओटीए मैन, ओटीए के लिए था 90 से 100। ओटीए मैन और वुमेन का लगभग सेम ही रहता है, तो 90 से 100 के बीच में इसका रह जाता है। और अब मैं बताने जा रहा हूँ कि इस बार कट ऑफ क्या है एक्सपेक्टेड? मैंने बहुत कुछ रिसर्च किया है, एनालाइज किया है और काफ़ी सारे वोटिंग मैंने डाली थी टेलीग्राम बुक ग्रुप पर, तो इससे हमें निकल कर सामने आया है ये कम से कम मैंने बीस हज़ार बच्चों से बातें की हैं इस बारे में कि आपका एग्ज़ाम कैसा रहा, इस बार की कट ऑफ कितनी जा सकती है इस तरह से, और फिर पिछले साल के ट्रेंड्स वगैरह सबको मैंने एनालाइज करके ये आपके सामने मैं ये लाया हूँ। इस बार की जो कट ऑफ है ये आईएमए के लिए जहाँ तक मैंने रिसर्च की है 135 से 140 के बीच में जा सकती हैं। जो आईएनए है, आईएनए की कट ऑफ 130 से लेकर के 135 के बीच में जा सकती है। इसके बाद आता है हमारा एएफए, एयरफोर्स एकेडमी। जैसे मैं पहले ही बता चुका हूँ कि इसकी कट ऑफ हमेशा हाई रहती है, तो इसकी कट ऑफ 150 से लेकर 155 के बीच में जा सकती है। इसके बाद आता है हमारा OTA, OTA men and women दोनों का लगभग सेम ही होता है, तो अगर आपने 100 से 110 के बीच में स्कोर किया है तो आप सेफ जोन में हैं, और इससे ज़्यादा किया है तब तो आप मेरिट वाले हैं, और इतना भी अगर आपने किया है तो डेफिनेटली आपको SSB के कॉल आएंगे। रिजल्ट्स के लगभग एक महीने के बाद आपकी SSB की डेट्स आ जाती हैं और फिर आपकी SSB स्टार्ट हो जाएंगी। आपकी SSBs अप्रैल के एंड और मई के स्टार्टिंग में, अप्रैल एंड और मई की स्टार्टिंग में स्टार्ट हो सकती हैं। जो भी बच्चे बॉर्डर लाइन के दूसरी साइड हैं, पॉजिटिव साइड हैं, वो तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। जो कॉन्फिडेंट है वो बिल्कुल तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। जो बॉर्डर पे है और बॉर्डर से थोड़ी सी नेगेटिव साइड है वो तीन चार दिन में बिल्कुल उनका रिजल्ट क्लियर हो जाएगा और उसके बाद वो अपनी तैयारी स्टार्ट कर दें। और बैकअप प्लान होना बहुत ज़रूरी है। इंटरव्यू में भी आपके बैकअप के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप अपने बैकअप पर भी अच्छी तरह से ध्यान दें। दूसरी चीज़ मैं जो आपको बताना चाहूँगा वो है जो एग्ज़ाम में सबसे बड़ी रोल प्ले करती है वो है आपकी sectional cut off. Sectional cut off twenty percent, और ये जो है ओटीए के एग्ज़ाम में जीके और इंग्लिश, जीके जो कि थोड़ा टफ पोर्शन माना जाता है और जिसमें आपको ट्वेंटी परसेंट लाने कंपलसरी होते हैं, इसमें ज़्यादातर बच्चों को प्रॉब्लम आती है। तो ये थी हमारी वीडियो। SSB preparation के लिए मैं study material अपने चैनल पे डालते रहूँगा। ये मेरा नया चैनल है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगा, कंटेंट अच्छा लगा तो लाइक कर दें। और मैं आपको बता दूं, आपके T A T, W A T और एस आर टी, मतलब दोस्तों क्या होता है कि आप जी टी ओ आप कंट्रोल करते हैं और इंटरव्यू आप कंट्रोल करते हैं, लेकिन ये जो चीज़ें हैं इसमें अगर आपको थोड़ी बहुत गाइडेंस मिल जाए तो आप इसे थोड़ा बहुत आ, मतलब इम्प्रूव कर सकते हैं। इंटरव्यू आपका आ, आपके हाथ में नहीं होता, आप जानते होंगे, अगर आप रेगुलर इंटरव्यूज़ देते रहे होंगे या फिर लेते होंगे, आप एचआर वगैरह हैं तो आप जानते होंगे कि इंटरव्यू का पूरा कंट्रोल इंटरव्यूअर के हाथ में होता है।
और जीटीओ में वो जैसे चाहे आपको टेस्ट कर सकता है, लेकिन साइक में आप क्या कर सकते हैं कि साइक में अगर आपके आइडियाज़ जल्दी जल्दी आ रहे हैं दिमाग में तो आप बिल्कुल अच्छा प्रिपेयर कर सकते हैं, बहुत अच्छा प्रेजेंट अपना शो कर सकते हैं। तो ये कैसे होगा? ये होगा रेगुलर प्रैक्टिस की वजह से और इसके लिए study material मैं आपको प्रोवाइड करूँगा। मैं एक नया whatsapp group बनाने वाला हूँ, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी मैं वो whatsapp group का अनाउंसमेंट करूँ तो वो आपको सबसे पहले मिले। So that's all for now. Thank you gentlemen.